Hello everyone, good morning all of you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा सभी को। तो कैसे आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Naukri Aspirant में। आज हम डिस्कस करेंगे 16 दिसंबर 2023 की डेली Current Affairs, जो आपके आने वाले एग्जाम जैसे कि एसएससी सीजीएल हुआ, सीएसएल का हुआ, यूपी पुलिस का हुआ या रेलवे का हुआ, हर एग्जाम के लिए Current Affairs काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है आपके लिए। तो वीडियो में एंड तक बने रहना फ्रेंड्स। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। यह था कल का क्वेश्चन जिसका आंसर आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन था कि विष्णुदेव साय को किस देश के नए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। आंसर था छत्तीसगढ़ राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है विष्णुदेव साय को। अब देखते हैं 15 दिसंबर 2023 के रिवीजन क्वेश्चन। किस भारतीय क्रिकेटर को 2023 के अर्जुन पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? तो वह मोहम्मद शमी को। किसे कुष्ठ रोग देखभाल में उनके अभूतपूर्व योगदान के लिए 2023 के रिच गेम चेंजिंग इनोवेटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो किया गया अतुल शाह को। किस देश के तमिल कवि तिरुवल्लूर की प्रतिमा का उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया फ्रांस देश में। मर्सर के 2023 की गुणवत्तापूर्ण जीवन सूचकांक 2023 के अनुसार कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? तो वो है Vienna. Admiral cup sailing regatta के 12वें संस्करण में किस देश ने भारतीय नौसेना अकादमी में एडमिरल कप 2023 जीता है? तो वो जीता है इटली देश ने। किस राज्य सरकार ने नैरो स्टेप सेवाओं के लिए मान सरकार तुहाडे द्वार योजना की शुरुआत की है? तो ये की है पंजाब राज्य सरकार ने। कौन अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले पहले ऐसे पुरुष बने हैं? तो वो बने लिएंडर पेस और विजय अमृतराज। अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक असमानता पुरस्कार 2023 से किस देश के एनजीओ को सम्मानित किया गया है? तो वो है अफगानिस्तान देश के एनजीओ को सम्मानित किया गया इस पुरस्कार से। गेंद के लिहाज से टी ट्वेंटी आई में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने? सूर्य कुमार यादव। साल 2023 में गूगल के टॉप 10 ट्रेंडिंग एथलीटों की लिस्ट में इकलौते भारतीय क्रिकेटर कौन बने? तो वो बने शुभमन गिल। अब देखते हैं हमारी आज की Current Affairs. हमारा फर्स्ट क्वेश्चन इसका, किस भारतीय पहलवान को यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग द्वारा rising star of the year के रूप में चुना गया है? तो बताइए फ्रेंड्स, किसको चुना गया है rising star of the year के रूप में? आंसर है इसका डी, अंतिम पंघाल को चुना गया है। आपको बता दें भारतीय पहलवान अंतिम पंघाल को खेल की वैश्विक साक्षी निकाय यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा महिलाओं के बीच वर्ष का उभरता हुआ स्टार नियुक्त किया है अंतिम पंघाल को। किसने किया ये? अंतिम पंघाल को खेल की वैश्विक स्वामी निकाय यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा इसको rising star of the year के रूप में नामित किया गया है, याद रखना। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस भारतीय अमेरिकी चिकित्सक को young urologist of the year award से सम्मानित किया गया है? नित्या अब्राहम को। किस देश के राष्ट्रपति को लैंड का शीर्ष पुरस्कार ऑर्डर ऑफ व्हाइट ईगल दिया गया है? तो दिया गया यूक्रेन देश के राष्ट्रपति को। किस राज्य को उत्तर पूर्वी क्षेत्र में ई प्रोक्योरमेंट के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य के रूप में पुरस्कार प्रदान किया है? तो दिया गया त्रिपुरा राज्य को। किसे मराठा उद्योग रत्न 2023 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो किया गया नीलेश सांबरे को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। किस राज्य ने एफडीआई प्राप्तकर्ता के रूप में देश में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो किस राज्य ने प्राप्तकर्ता के रूप में देश में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो बताइए फ्रेंड्स क्या आंसर इसका? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, महाराष्ट्र राज्य ने। महाराष्ट्र राज्य ने एफडीआई प्राप्तकर्ता के रूप में देश में शीर्ष स्थान हासिल किया है। और आपको बता दें फ्रेंड्स, जो वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत को अब तक का सबसे अधिक तिरासी पॉइंट फाइव सेवन बिलियन अमेरिकी डॉलर का एफडीआई प्राप्त हो चुका है। भारत देश को कितना अमेरिकी डॉलर प्राप्त हो चुका है? तिरासी पॉइंट पाँच सात बिलियन अमेरिकी डॉलर एफडीआई प्राप्त हुआ है। और जिसमें महा भारत राज्य में महाराष्ट्र राज्य को ये शीर्ष स्थान पर रहा है एफडीआई में। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। स्टेट ऑफ इंडियाज एनवायरनमेंट 2023 रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य पर्यावरण के मामले में पहले रैंक पर है? तो है तेलंगाना राज्य। पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2023-24 में बड़े राज्यों में पहला स्थान किस राज्य ने प्राप्त किया? तो क्या केरल राज्य ने। टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में भारत में अग्रणी विश्वविद्यालय कौन सा है? तो वह भारतीय विज्ञान संस्थान। आरबीआई के आंकड़े के अनुसार कौन सा राज्य लगातार तीसरे साल बाजार उधारी में सबसे ऊपर रहा है? तो वो रहा है तमिलनाडु राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 के बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया है? तो किस भारतीय संगीतकार को शामिल किया गया है बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा सी, नितिन साहनी को। नितिन साहनी को जो ब्रिटिश भारतीय संगीतकार है उनको 2024 में पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया है। और आपको बता दें फ्रेंड्स, जो ये पुरस्कार है ये अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार यूनाइटेड किंगडम में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार है। एक अंतर्राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार माना जाता है ये बुकर पुरस्कार को।
अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। सरकार ने किसे यूनेस्को बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? अश्वनी कुमार को। किसे steel authority of India limited के नए अध्यक्ष और प्रबंधक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो किया गया अमरेंद्र प्रकाश को। किसने हाल ही में नौसेना आयुक्त के महानिदेशक के रूप में कार्यभार संभाला है? पी उपाध्याय ने। किस देश की सेलेस्टे साउलो विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली बैठ महिला महासचिव बनी है? तो वो बनी है अर्जेंटीना देश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य सरकार ने सभी जिलों में पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये किस राज्य सरकार ने की है बताइए फ्रेंड्स। तो आपका आंसर हो जाएगा इसमें बी, मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने। मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने कुल 570 शासकीय महाविद्यालयों में से हर जिले को एक कॉलेज को पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करने की घोषणा की है। और आपको बता दें, इन कॉलेजों के विकास में 460 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा खर्च किया जाएगा। कितने रुपए का खर्च आएगा इसमें? 460 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा खर्च आएगा इस कॉलेज को स्थापित करने में, जो कि कौन सर, कौन सी सरकार कर रही है? मध्य प्रदेश राज्य सरकार। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस राज्य सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी तैयार करने की घोषणा की है? तो की है हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने। किस राज्य सरकार ने सावरकर की जयंती पर स्वतंत्रता वीर गौरव दिवस दिन के रूप में बनाने की घोषणा की है? तो ये की है महाराष्ट्र राज्य सरकार ने। किस राज्य सरकार ने हाल ही में कामाख्या कॉरिडोर बनाने की घोषणा की है? असम राज्य सरकार ने। किस देश ने हैदराबाद के पेगाह मकबरों के जीर्णोद्धार का समर्थन करने की घोषणा की है? तो ये की है अमेरिका देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, साथ ही कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसी लगी। क्वेश्चन है कि बीसीसीआई ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है? तो किस क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है बीसीसीआई ने? तो इसका आंसर है हमारा डी, एम एस धोनी का। बीसीसीआई ने पूर्व कप्तान एम एस धोनी के द्वारा जो पहने जाने वाले प्रतिष्ठित नंबर सेवन की जो जर्सी है उसको रिटायर करने का फैसला किया है। और ये क्यों किया है? तो एम एस धोनी की जो उपलब्धियों को उसको सम्मानित करने के रूप में उनकी जर्सी को रिटायर किया जान किया जा रहा है। और इससे पहले सचिन तेंदुलकर की जर्सी को भी रिटायर किया गया था, जो नंबर वन नंबर टेन थी। जर्सी का नंबर क्या था? नंबर टेन। उससे पहले सचिन तेंदुलकर को जर्सी को रिटायर किया गया था। और अब पूर्व कप्तान एम एस धोनी की जर्सी नंबर सेवन को रिटायर करने का फैसला किया है बीसीसीआई ने।
अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। किस देश ने अर्जेंटीना को दो एक से हराकर F I H pro league दो हज़ार बाईस तेईस जीती है? तो जीती है इंडिया देश ने। सभी आईसीसी ट्रॉफी जीतने वाली पहली टीम कौन सी बन गई है? तो वो बनी है ऑस्ट्रेलिया। भारत ने किसे हराकर पहली बार महिला जूनियर हॉकी एशिया कप जीता है? तो वो जीता है साउथ कोरिया ने। विश्व कप स्क्वैश चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया चेन्नई शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। Fast attack craft I N S Tarmugli को किस नौसेना डॉकयार्ड पर कमीशन किया गया है? तो किस नौसेना डॉकयार्ड पर कमीशन किया गया है इसको बताइए फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ए, विशाखापट्टनम डॉकयार्ड में। Fast attack craft I N S Tarmugli को विशाखापट्टनम डॉकयार्ड नौसेना कमीशन में कमीशन किया गया है। और आपको बता दें जो ये I N S Tarmugli है ये एक तेज गति से हमला करने वाला युद्धपोत है, जो भारतीय नौसेना ने विशाखापट्टनम में स्थित नौसेना डाक यार्ड में आयोजित एक कार्यक्रम के तहत इसको कमीशन किया है। और ये तेज गति से हमला करने वाला युद्धपोत है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है इसकी। नाटो ने पहली बार किस देश में आर्कटिक चैलेंज एक्सरसाइज 2023 का आयोजन किया है? तो क्या फिनलैंड देश ने। केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस शहर में पहले अंतर्राष्ट्रीय cruise vessel M V express को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है? तो क्या है चेन्नई देश शहर में। भारत और किस देश की नौसेनाओं के बीच एक कथा अभ्यास का छठा संस्करण आयोजित किया गया है? तो ये किया गया भारत और मालदीव देश के बीच। किस देश ने नाटो के सबसे बड़े हवाई तैनाती अभ्यास एयर डिफेंडर 2023 की मेजबान की है? तो ये की है जर्मनी देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस इंडिया यूएसए 2023 का खिताब किसने जीता है? तो किसने जीता है ये खिताब बताइए फ्रेंड्स। आंसर है इसका बी, रिजुल मैनी ने। रिजुल मैनी ने मिस इंडिया 2023 का खिताब जीता है। मिशिगन की मेडिकल छात्रा है ये रिजुल मैनी, जिन्होंने न्यू जर्सी में आयोजित वार्षिक प्रतियोगिता में मिस इंडिया यूएसए 2023 का खिताब जीता है। और वही दूसरी तरफ मैसाचुसेट्स की स्नेहा नाबियार, मैसाचुसेट्स की स्नेहा नाबिया को मिसेज इंडिया यूएसए घोषित किया गया है। रिजुल मैनी को मिस इंडिया यूएसए घोषित किया गया है और जबकि मैसाचुसेट्स की स्नेहा नाबिया को मिसिज इंडिया यूएसए घोषित किया गया है। तो याद रखें इन दोनों को अच्छे से। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस देश के रहने वाली आर बोनी ग्रेम्बियल ने मिस यूनिवर्स 2022 का ताज जीता है? तो वो है अमेरिका देश के रहने वाली। किस राज्य के रहने वाली प्रवीणा अंजना ने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता है? तो वह राजस्थान राज्य की। किस देश की रहने वाली सैनिस प्लासियो ने मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता है? तो ये जीता है निकारागुआ देश की रहने वाली।
किस देश की Miss Universe finalist Sienna Weir को तेईस वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो वो थी ऑस्ट्रेलिया देश की, जिसका तेईस वर्ष की उम्र में निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भजन लाल शर्मा किस राज्य के नए मुख्यमंत्री चुने गए हैं? तो आपको बता दें इसका आंसर हो जाएगा बी, राजस्थान राज्य के। राजस्थान राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं भजन लाल शर्मा। और और आपको बता दें दिया कुमारी और प्रेमचंद्र बैरवा ये उप मुख्यमंत्री बने हैं। मुख्यमंत्री है भजन लाल शर्मा और उप मुख्यमंत्री के रूप में दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा को चुना गया है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है इसकी, किसे विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? अब्दुल्ला अल मंडोस को। किसे संयुक्त राष्ट्र महासभा के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो वो है डेनिस फ्रांसिस को। किसे हिंदू समूह के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? निर्मला लक्ष्मण को। किसे भारतीय सेना ने पहली महिला बटालियन कमांडर के रूप में नियुक्त किया है? तो वो है सुचिता शेखर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दुनिया की शीर्ष पचास एशियाई हस्तियों की ब्रिटेन की सूची में कौन शीर्ष स्थान पर रहा है? तो कौन शीर्ष स्थान पर रहा है ब्रिटेन की सूची में? तो आंसर इसका डी, शाहरुख खान। शाहरुख खान रहा है। शाहरुख खान ने दो एक्शन से भरपूर मूवी जौन सी पठान और जवान के साथ यूके की विश्व की शीर्ष पचास एशियाई हस्तियों की सूची में पहला स्थान हासिल किया है। किसने? शाहरुख खान ने। उन्होंने एक दो धमाकेदार फिल्म की जिसका नाम एक पठान और जवान, एक अच्छा एक्शन मूवी करने के तौर पर यूके की टीम ने विश्व के स्तर पर उनको पचास एशियाई हस्तियों की सूची में नंबर वन पर चुना है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। अर्थशास्त्री स्टीव हेंके के वार्षिक दुख सूचकांक 2022 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो वो रहा है जिम्बाब्वे। जारी फ्रीडम हाउस इंडेक्स 2023 में दुनिया के सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा किसे दिया गया है, मिला है? तो वह है तिब्बत को। दो हज़ार बाईस तेईस में कौन सा राज्य महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी के तहत व्यक्ति दिवस सृजन के मामले में शीर्ष पर रहा है? तो वह है राजस्थान राज्य। किस भारतीय अभिनेता को टाइम मैगजीन के प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया है? तो वो है शाहरुख खान को। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, किसे 2023 के लिए इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार दिया गया है? तो किसे दिया गया ये पुरस्कार? तो आंसर इसका डी, ए और बी दोनों, मतलब डेनियल बेरेनबोइम को और अली अबू अवाद को ये इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार दिया गया है। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 का संयुक्त रूप से प्रसिद्ध शास्त्रीय पियानो वादक और कंडक्टर डेनियल बेरेनबोइम को। डेनियल बेरेनबोइम एक शास्त्रीय पियानो वादक और कंडक्टर है और फिलिस फिलिस्तीन के शांति कार्यकर्ता अली अबू अवाद को, इन दोनों को ये पुरस्कार दिया गया है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार।
अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, किसे प्रथम प्रोफेसर जयशंकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आचार्य एन गोमती को। किसने प्रतिष्ठित जर्मन शांति पुरस्कार 2023 जीता है? तो वो जीता है सलमान रुश्दी ने। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किसे ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया है? तो वह टेड्रोस एडनॉम को। किस एयरलाइंस को स्काई ट्रैक्स का दुनिया की सबसे अच्छी विमानी कंपनी का खिताब मिला है? तो वो मिला है सिंगापुर एयरलाइंस को। आज का क्वेश्चन है हमारा, जिसका आंसर सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। किस प्रसिद्ध लेखिका को तैंतीसवें व्यास सम्मान के लिए चुना गया है? तो किसे चुना गया है इस सम्मान के लिए? इसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना होगा। सामान के एंड देखते हैं। कौन सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता था? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। सर्वप्रथम किस राज्य में लोक अदालत आयोजित की गई थी? तो गुजरात राज्य में सबसे पहले लोक अदालत आयोजित की गई थी। किस अंग को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो पलिया पलिया को है ना आरबीसी का कब्रिस्तान माना जाता है। नेफा किस राज्य का पुराना नाम है? तो अरुणाचल प्रदेश का पुराना नाम क्या था? नेफा। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? बछेंद्री पाल। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो वो है नर्मदा नदी पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना और पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारे वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe, take care.